दोस्तों ग्लोबल टी ट्वेंटी वुमेन का फिफ्थ प्लेस के लिए मैच खेला जाने वाला है। दोनों टीमों की जो रैंक चल रही है सिक्स्थ और फिफ्थ रैंक पे चल रही है दोस्तों। ये मैच जो भी टीम जीतेगी वो इस सीरीज में फिफ्थ रैंक पे रहेगी और बाहर हो जाएगी दोस्तों। यहाँ पर ये जो मैच खेला जाने वाला है दोस्तों, इस वेन्यू की फुल डिटेल आपको बताने वाला हूँ, साथ ही साथ कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे ग्रैंड लीग में और क्या हेड टू हेड रिकॉर्ड रहा है इनके पिछले दोनों मैचेस के, वो भी अपन डिस्कस करेंगे। वीडियो को अंत तक पूरा जरूर देखें क्योंकि मैच दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त रहने वाला है। ग्रैंड लीग खेल रहे हो ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग में थोड़ा सा रिस्की हो सकता है क्योंकि हर मैचेस में चेंजेस हो रहा है और नए नए प्लेयरों को मौका मिल रहा है दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों वेन्यू के बारे में अपन बात करते हैं, वेन्यू के एनालिसिस कर लेते हैं कि वेन्यू पे अभी तक क्या क्या हुआ है। तो ये जो मैच खेले जा रहे हैं सारे के सारे सेम ही वेन्यू पे खेले जा रहे हैं। अभी तक जितने भी पंद्रह मैचेस खेले गए सभी इसी वेन्यू पे खेले गए हैं दोस्तों। ओवरकास्ट कंडीशन रहने वाली है, पच्चीस परसेंट चांस है कि रेन आपको होते हुए दिखेगी दोस्तों। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीमों ने साठ मैच परसेंट मैच जीते हैं और चेजिंग टीम ने चालीस परसेंट मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज स्कोर गया एक सौ तैंतीस का गया है और सेकंड इनिंग का एक सौ पच्चीस का एवरेज स्कोर गया है दोस्तों। हाईएस्ट अभी तक इस सीरीज में इस वेन्यू पे एक सौ अड़सठ बने हैं आठ विकेट गंवाते हुए, और हाईएस्ट लोवेस्ट दोस्तों 59 बने जो कि सात ओवर का ही गेम रहा था, रेन के कारण थोड़ा सा शॉर्ट कर दिया गया था। इसमें दोस्तों हाईएस्ट सक्सेसफुली चेस एक सौ बासठ रन का रहा है और लोवेस्ट डिफेंड 150 रन का रहा है। यहाँ पर दोस्तों अगर आप देखोगे इस वेन्यू पे क्या स्टेट्स रहे हैं एससीसी वुमेन का, तो पाँच में से एक ही मैच जीता है, 110 इनका एवरेज स्कोर रहा है इस वेन्यू पे और 131 इनका हाई स्कोर है एससीएस वुमेन का दोस्तों, और लोवेस्ट पंचानवे है। वही टोर्नेडोज वुमेन का देखोगे तो पाँच मैचेस में से एक भी मैच इस वेन्यू पे अभी तक विन नहीं करा है, एक सौ उन्नीस एवरेज स्कोर रहा है इनका, हाईएस्ट एक सौ साठ गया है और दोस्तों लोवेस्ट जो रहा है फिफ्टी नाइन का है, जो कि केवल सात ओवर का गेम रहा था। इसके अलावा दोस्तों कुबेर ऐप के बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं करी ज़रूर डाउनलोड करो क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त ऐप है। यहाँ पर आप डियो मोड खेल सकते हो, क्विंटो मोड खेल सकते हो, केवल एक प्लेयर को लेकर अपनी टीम क्रिएट कर सकते हो, कैप्टन वाइस कैप्टन की भी झंझट नहीं। स्मॉल लीग में अगर लॉस में जा रहे हो तो एक बार आपको ज़रूर इस ऐप को ट्राई करना चाहिए। आज के मैचेस में आप देखोगे ये दो सेट दे रखे हैं जिसमें पाँच पाँच प्लेयर अवेलेबल ऑप्शन दे रखे हैं दोस्तों। जो भी आपको सबसे ज़्यादा बेस्ट लग रहा है उसको अपनी टीम में लो और इसमें अच्छा विन कर सकते हो। ज़रूर ट्राई करना, अगर अभी तक ट्राई नहीं करा हो तो लिंक इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो ऐप को डाउनलोड करके एक बार ज़रूर आपको खेलना चाहिए दोस्तों। इसके अलावा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों में, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि दोस्तों वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाया करे। दोनों टीमों के बीच में हेड टू हेड जो हुए हैं उनके बारे में बात करेंगे। एक हेड टू हेड इस साल हुआ है दोस्तों और एक हेड टू हेड खेला गया था पिछले साल। सबसे रिसेंट जो हेड टू हेड खेला गया है नौ अप्रैल दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस को खेला गया है, ठीक है, इसी साल का है ये। इसमें कौन कौन से परफॉर्मर रहे थे, कैथराइन ब्रंट की बेहतरीन स्कोर थे और ये मैच केवल सात ओवर का रहा था दोस्तों, ठीक है। टेस पेरेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रही थी इस हेड टू हेड में दोस्तों, तीन विकेट प्लस छत्तीस और कैथराइन ब्रंट पैंतीस प्लस दो विकेट। यहाँ पर से देखोगे डेनवेन निकर वगैरह फ्लॉप गई थी, डियाना वेक चली थी, केवल दो विकेट इनको मिला था, सुनील भी कुछ खास कर नहीं पाई थी। इसके अलावा दोस्तों last second head to head जो कि पिछले साल खेला गया था उसमें भी आप एक प्लेयर कॉमन देखोगे, वो रही थी दोस्तों अच्छी परफॉर्मेंस करने वाली डियाना बेग। डियाना बेग की काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही है, दोनों मैचों में दो दो विकेट निकाले, काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। दुरई सिंगम को दो विकेट और सीताराना मागर को एक विकेट मिला था। इसके अलावा स्टेरी कैलिस ने बत्तीस बनाए थे इस मैच में, यहाँ पर गेवी लेविस और बेस्टी लेडे के बीस बीस प्लस स्कोर था। और बाकी दोस्तों सबने मिसमेल को तीन विकेट, गीतिका कोडानी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी, दो विकेट इनको भी मिला था दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अपन दोनों टीमों के लाइनअप देख लेते हैं। तो दोस्तों लाइनअप में क्या क्या चेंजेस हो सकता है, यहाँ पर सिमोना जिम्मी आपको बेंच पर बैठे हुए दिख सकती है मारियन ओमार के साथ दोस्तों। लास्ट मैच में ये तीनों प्लेयर खेली थी, लेकिन मुझे लगता है कि इस मैच में आपको ये तीनों प्लेयर बेंच पे बैठी हुई दिखेंगे, क्योंकि दोस्तों लास्ट मैच में टीम ने काफ़ी ज़्यादा चेंजेस करे थे, अपने टॉप ऑर्डर के दो ओपनर बैट्समैन को बेंच पे बिठाया था ताकि नए प्लेयरों को चांस मिले, और जो नए प्लेयर आए थे दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी थी। मतलब ये मैच अगर आप ग्रैंड लीग खेलते कुछ डिफरेंशियल प्लेयरों को लेकर तो मान के चलना आपकी ग्रैंड लीग में पक्का रैंक लगती दोस्तों। क्योंकि दोस्तों क्या हुआ था, जीवाना अरस की काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही थी, बहुत ही आ, कम परसेंट सिलेक्टेड थी, लेकिन ग्रैंड लीग में बहुत ही ज़बरदस्त इन्होंने पॉइंट दिलाए। इसके अलावा दोस्तों एक और प्लेयर थी सामने वाली टीम की, रूबीना छेत्री। मैं हर बार दोस्तों अपनी टीम में लेके चल रहा था ग्रैंड लीग की टीम में, लेकिन लास्ट में मैंने इसका जीएल नहीं खेल पाया क्योंकि नींद नहीं खुली सुबह, इसलिए ज्वाइन नहीं कर पाया था। रूबीना छेत्री ने दोस्तों चार विकेट निकाले थे प्लस एक मेडन ओवर डाला था, और मैं आपको हर बार ग्रैंड लीग की टीम में रूबीना छेत्री को दे रहा था, परफॉर्म नहीं कर पा रही थी, बट लास्ट मैच ऐसा गया जिसमें सारी की सारी डिफरेंशियल प्लेयर चली थी जिन्होंने परफॉर्म दिया, और ग्रैंड लीग के लिए एकदम बेस्ट मैच था, मतलब उससे अच्छा मैच वुमेन्स का अभी तक इस सीरीज में नहीं हुआ है दोस्तों, इतना ज़बरदस्त ग्रैंड लीग का वो मैच रहा था। मैं तो नहीं खेल पाया हूँ, आपने ट्राई करा हो, जो अपन ने पहले वाले वीडियोस बनाए थे उनमें मैंने कई बार इनके बारे में बताया था, और आपने उन डिफरेंशियल प्लेयरों को लेके कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके ग्रैंड लीग क्रैक करी हो दोस्तों। यहाँ पर देखोगे लास्ट मैच की तरफ से प्लेइंग इलेवन में चेंजेस हो सकते हैं, जैसे कि दो बड़ी प्लेयर वापस से बैक कर सकती हैं। इसके अलावा दोस्तों एक आध प्लेयर और बाहर थी, कैथराइन ब्रंट भी लास्ट मैच में बेंच में बैठी हुई थी, लेकिन इस मैच में आपको खेलती हुई दिख जाएंगी। काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है और ये अगर तीनों प्लेयर आती हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है इस मैच में दोस्तों। ठीक है, ध्यान रखिएगा जीवाना रस को बहुत से लोग लेने वाले हो, मेरे हिसाब से ठीक प्लेयर रहेंगे, आप ग्रैंड लीग में इनको फिर भी ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच में परफॉर्मेंस करके गई, लेकिन एक आध और प्लेयर आपको बता देता हूँ जो काफ़ी डिफरेंशियल रहेंगी। गीतिका कोडानी हेड टू हेड में ज़बरदस्त रिकॉर्ड रखती है, बिल्कुल आपको ट्राई करना है, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है इस मैच में दोस्तों। इसके अलावा सबने इस्माइल के हेड टू हेड में तीन विकेट है, तो इनको भी आपको ध्यान रखना है, भूलना नहीं है। कैप्टन ग्रैंड लीग में आप इनको ट्राई कर सकते हो। इनका सीरीज परफॉर्मेंस देख सकते हो, इस तरीके से इनकी सीरीज गई है। अपन देख लेते हैं लास्ट मैच में क्या स्कोर कार्ड रहा था। तो दोस्तों बसडी लेडे के तेईस थे, शिवाना जिम्मे ने एक विकेट निकाला था। इसके अलावा जीवाना अरस दोस्तों चार विकेट लेके गई थी, बहुत ही क्रूशियल पिक रही थी लास्ट मैच में। इसके अलावा दोस्तों इनकी टीम की तरफ से दस बॉलरों ने बॉलिंग करी थी, केवल विकेट कीपर को छोड़ के लगभग सभी प्लेयरों ने इस मैच में बॉलिंग करी थी। तो आप समझ सकते हो ग्रैंड लीग के लिए यही मैच है, स्मॉल लीग में रिस्की होंगे क्योंकि दोस्तों बॉलर्सों के ओवर काफ़ी ज़्यादा डिवाइड हो रहे हैं, नए नए प्लेयर्सों को चांस मिल रहा है इस सीरीज में, इस कारण से ग्रैंड लीग में बहुत ही अच्छे मैच है और स्मॉल लीग में रिस्की मैचेस जा रहे हैं। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। ये दोस्तों इस सीज़न का स्टेट्स है, इस सीज़न में सबसे अच्छी परफॉर्मेंस किसकी रही है, बॉलिंग में रही है कैथराइन ब्रंट की, साना मीर की भी अच्छी है और जी अरस ने एक ही मैच में चार विकेट लिखे।
थर्ड हाईएस्ट विकेट टेकर बन चुकी हैं। इसके अलावा टेस पेरेंट लास्ट मैच में कुछ खास कर नहीं पाई, सीरीज में कुछ खास कर नहीं पाई, लेकिन अच्छी पिक रहेंगी। ग्रैंड लीग में ज़बरदस्त कैप्टन ऑप्शन रहेंगी दोस्तों। गीतिका कोडानी इंपॉर्टेंट रहेंगी इस मैच में। बैटिंग में देखोगे दोस्तों Katherine Brunt highest run getter है, सेकंड पे है टेस पेरेंट, दस तीसरे पे है बेस्डी लीड है। और यहाँ पर ये दो प्लेयर फ्लॉप गई हैं अभी तक, लेकिन काफ़ी अच्छी बैट्समैन है, दोनों की दोनों ज़बरदस्त है। एक, एक इंग्लैंड की है तो दोस्तों एक है आयरलैंड की, काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, ओपन करेंगी, लास्ट मैच में दोनों बेंच से बैठ के आ रही हैं। तो ग्रैंड लीग में क्या करना है, ग्रैंड लीग में आपको एक वन साइडेड टीम बनानी है जो कि इन दोनों को लेकर करना है। कैप्टन का टर्न भी आप इनको ट्राई कर सकते हो। तो ये जीएल के लिए बहुत ही ज़बरदस्त टीम रहने वाली है इस मैच में, तो इनको आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर ट्राई करना है। इसके अलावा पिछले साल का आप स्कोर कार्ड देख सकते हो। पिछले साल में दोस्तों ये प्लेयर्स चले थे, इनका मैंने यहाँ पर मेंशन कर रखा है। आगे बढ़ते हैं, प्लेयर वाइज डिटेल देख लेते हैं। सीरीज़ के स्टेट्स छोड़, इस सीरीज़ के स्टेट्स मैंने आपको ऑलरेडी टीम में बता दिए हैं। ये सीरीज़ स्टार्ट होने के पहले के इनके रिकॉर्ड है, रिसेंट क्या करके आ रही थी सीरीज़ खेलने से पहले के, और ओवरऑल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में क्या रिकॉर्ड है इनके। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिएगा, एरिन बर्न्स ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर है, सॉरी ऊपर इंग्लैंड बता दिया था, ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर है, राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेती है, काफ़ी ज़बरदस्त पिक है दोस्तों। स्मॉल लीग में सेफ रहेंगी, ग्रैंड लीग में आप चाहो तो रिस्क लेके चल सकते हो। गैवी लेविस काफ़ी क्रूशियल रोल प्ले करने वाली है इस मैच में, तो बिल्कुल लेके चलना। ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो लास्ट में बेंच पे बैठी थी, ओपनर है, इस मैच में आएंगे तो डेफिनेटली मस्ट है पिक रहने वाली है। बेबिटा लीडे को आप चाहो तो अपनी टीम में लीजिएगा, और मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट ऑप्शन ये है क्योंकि सामने वाली विकेट कीपर इतनी कोई खास ही नहीं, इंग्लैंड की प्लेयर है लेकिन केवल विकेट कीपिंग ही करती है, तो बेबिटा लीडे काफ़ी बेहतर ऑप्शन रहने वाली है उनके कंपेरिजन में। सना मीर काफ़ी अच्छी बॉलर है दोस्तों, लेकिन कोई खास रिकॉर्ड नहीं है हेड टू हेड वगैरह के, तो इजीली आप ग्रैंड लीग में ड्रॉप कर सकते हो। स्मॉल लीग में सेफ रहेंगे क्योंकि अच्छी बॉलर है पाकिस्तान की प्लेयर। कैटी में काफ़ी क्रूशियल रोल प्ले आज के मैच में करने वाली है, बिल्कुल लेके चल रहा है, ग्रैंड लीग खेल रहा हो तो, और कैप्टन भी आप इनको ट्राई कर सकते हो। बेंच में बैठी थी लास्ट मैच में, इस मैच में मौका मिलेगा तो ज़बरदस्त इनिंग आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हो। ब्रंट दोस्तों लास्ट मैच में बेंच में बैठी थी, इस मैच में आएंगी तो काफ़ी क्रूशियल प्लेयर रहने वाली है। स्मॉल लीग में हालांकि मोस्ट ऑफ द लोग इनको ही कैप्टन बनाएंगे और एकदम सेफ है, तो कैप्टन भी इनको ही बनाना चाहिए। बट ग्रैंड लीग में आप अपनी कुछ टीमों में ले सकते हो, कुछ में ड्रॉप करिएगा और कुछ टीम में कैप्टन जरूर ट्राई करिएगा। कोडानी के हेड टू हेड में रिकॉर्ड ज़बरदस्त है, जीएल में जरूर ट्राई कर लेना। टेस्ट पेरेंट काफ़ी क्रूशियल है, इंपॉर्टेंट रहेंगी। लास्ट हेड टू हेड में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही थी, दो विकेट थी इन्होंने ही निकाले दोस्तों, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे कैप्टनसी के लिए। इस्माइल के हेड टू हेड में काफ़ी ज़बरदस्त रिकॉर्ड है दोस्तों, तीन विकेट निकाले हैं, तो ग्रैंड लीग में काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे कैप्टनसी के लिए। कैरी चेन को इस मैच में आप ड्रॉप कर सकते हो ईजिली। अदिति चूड़ा सुमा को आप इजीली ड्रॉप कर सकते हो। जीवाना अरस लास्ट मैच में चार विकेट लेके आ रही है। परसेंट सेक्शन अब थोड़ा सा इनका हाई हो चुका है कंपैरिजन टू लास्ट मैच दोस्तों। तो ग्रैंड लीग में आप कुछ टीमों में लेके चलिएगा, कैप्टन भी बनाइएगा, कुछ टीमों में ड्रॉप करिएगा। तो ये इस तरीके से आप जीएल कॉम्बिनेशन रोटेट करिएगा इन प्लेयरों को लेके दोस्तों। यहाँ पर अपन अब आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा हो तो ज़रूर कर लेना दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा टेलीग्राम पर जुड़ना फाइनल अपडेट्स के लिए, फाइनल टाइम के लिए, तो ज़रूर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। सिवाना जी में दोस्तों लास्ट में ओपन करने आई थी, लेकिन मोस्टली आज भी आपको बेंच पे बैठी हुई दिख सकती हैं। अगर खेले तो जीएल में कुछ टीम में ट्राई कर सकते हो। रिसेंट फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त है, पीएनजी की प्लेयर है। मारियन ओवर मोस्टली नहीं खेलने वाली है अगर बड़े बड़े प्लेयर्स आते हैं तो। एरिन बर्न्स का अपन देख चुके हैं, गेवी लेविस का अपन देख चुके हैं। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, सामने वाली टीम की प्लेइंग इलेवन देख लो, ये इनकी पोजीशन रही है सीरीज में बुरी तरीके से फ्लॉप होते हुए लास्ट रैंक पे भी रिलाई कर रही है दोस्तों। यहाँ पर आज एक चेंज हो सकता है, डियाना बेग को बैक कर सकते हैं, लास्ट इसमें बेंच पे बैठी थी, अगर आती हैं तो क्रूशियल पिक है कैप्टन के लिए, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त ऑप्शन रहने वाली है। क्यों रहने वाली है, हेड टू हेड में दोस्तों दो मैच इन्होंने खेले हैं, दोनों मैचों में दो दो विकेट निकाल के आ रही हैं और बेंच पे बैठी थी, अब आ रही हैं तो बैक ज़रूर करना है कैप्टन के लिए, ज़बरदस्त ऑप्शन रहने वाली है इस मैच में, ठीक है। तो ये एक बहुत ही क्रूशियल पिक है जिनको ग्रैंड लीग में आपको ज़रूर कैप करना है। इसके अलावा दोस्तों बाकी इस तरीके से इनके लाइनअप है। लास्ट में स्टेफी टेलर चली थी, बहुत से लोगों की अब टीम में आ चुकी होंगी, लेकिन इन पर आप रिस्क ले सकते हो। डैनवेक निकर पर रिस्क ले सकते हो क्योंकि ये highly percent of selected player है। अगर इनकी जगह किसी दूसरे डिफरेंशियल को ट्राई करते हो तो आपके लिए टीम बहुत ही ज़्यादा बेटर बन सकती है और ग्रैंड लीग में विनिंग चांसेस आपके हाई हो सकते हैं। मेरे सजेशन यही रहेगा कि बॉलरों को ज़्यादा प्रीफर करना, स्पेशली डब्ल्यू दुरई सिंह का इंपॉर्टेंट है, सुथिरांगा इंपॉर्टेंट है और डियाना बेग इस मैच में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती हैं। लास्ट मैच की इनकी परफॉर्मेंस देख सकते हो। लास्ट मैच में दोस्तों ये प्लेयर्स चल गई थी सारी की सारी टॉप ऑर्डर की, अभी हाईली सिलेक्टेड है तो ग्रैंड लीग में बिल्कुल इन पर रिस्क लेना बनता है अगर आप जीएल टारगेट करना चाहते हो तो, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों लास्ट सीजन के स्टेट्स देख लो, इस सीजन का स्टेट देख लो। सबसे पहले इस सीजन में डियाना बेग की performance highest leading wicket taker में है। इसके अलावा बैटिंग में दोस्तों सुने लुस और स्टेफी टेलर टॉप पर रिलाई कर रही हैं। पिछले साल का आपको सीरीज स्टेट देखना हो तो वो भी देख सकते हो, ये फाइनल खेली थी पिछले साल और विन भी करा था इन्होंने, लेकिन इस साल सबसे बॉटम पे ही रही है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इनके स्टेट्स देख सकते हो, फुल डिटेल स्टेट्स यहाँ पर मेंशन कर रखे हैं, ओवरऑल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल और सीरीज स्टार्ट होने के पहले क्या क्या रिकॉर्ड है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। डब्ल्यू दुरई सिंघा लास्ट सीजन की हाईएस्ट विकेट टेकर रही है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है और अच्छी पिक रहेंगी कैप्टनसी के लिए ग्रैंड लीगों में। डैनविक निकर पर रिस्क ले सकते हो, सुने लूस अच्छी प्लेयर है लेकिन रिस्क लेके चल सकते हो ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो। बाकी प्लेयरों के स्टेट्स को उस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके इनके स्टेट्स देख सकते हो। चलिए ग्रैंड लीग की एक टीम देख लेते हैं। स्मॉल लीग में नहीं खेलने वाला हूँ, टीम भी स्मॉल लीग की आपको नहीं दूंगा, तो इसलिए ग्रैंड लीग की ही टीम बता रहा हूँ और ग्रैंड लीग का ही आपको सजेस्ट करूँगा कि जीएल ही खेलिएगा। यहाँ पर दोस्तों अपन ने अपनी टीम में लिया है बसडी लीडर को, यहाँ पर मैं रिस्क लूंगा स्टेफी टेलर को क्योंकि बॉलिंग नहीं कर रही है। स्टेरी के लिए इस पर रिस्क लूंगा दोस्तों। इसके अलावा जे अरास लास्ट में बॉलिंग करके गई, अच्छा तो बिल्कुल लेना बनता है। एरिन बर्न्स इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। गेवी लेविस को आप ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों कैटी मैक आएंगी, आ, तो इनको भी अपनी टीम में आप बिल्कुल लेके चल सकते हो। इंपॉर्टेंट है, तीन ही परसेंट सिलेक्शन है, अगर आएंगे तो परसेंट सिलेक्शन बढ़ जाएगा, लेकिन डिफरेंशियल पिक डेफिनेटली रहने वाली है।
ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं, ब्रंट काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है। लूज को मैं एज एन सेफ जाने के लिए लेके चल रहा हूँ दोस्तों। आलिया रियाज पर रिस्क लूंगा, सना मीर पर रिस्क लूंगा, डायना बेग पर रिस्क लूंगा, इसके अलावा नीचे के किसी प्लेयर को नहीं ले रहा हूँ। तो देख सकते हो मैंने काफ़ी सारे बड़े बड़े प्लेयर्सों को ग्रैंड लीग के हिसाब से रिस्क करके छोड़ा है। स्मॉल लीग टीम नहीं बता रहा हूँ, जीएल की भी अपन बात कर रहे हैं तो इसलिए ध्यान रखिएगा। ग्रैंड लीग में आप इन पर रिस्क ले सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में ये तीनों काफ़ी क्रूशियल प्लेयर रहने वाले हैं। जीएल खेल रहे हैं, अपन बड़ा टारगेट कर रहे हैं, इस कारण से दोस्तों इन प्लेयरों पे मैं रिस्क लेके चल रहा हूँ। फेरेंट इंपॉर्टेंट रहेंगे, हेड टू हेड में अच्छे रिकॉर्ड है। डियाना बेग आती है तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। इसके अलावा दुराई सिंघम इंपॉर्टेंट है और गीतिका कोडानी को भी आप जरूर ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर मैं काम करता हूँ दोस्तों, इनकी जगह पे गीतिका कोडानी को ट्राई कर रहा हूँ। काफ़ी क्रूशियल प्लेयर रहेंगी, डिफरेंशियल भी रहेंगी कंपैरिजन टू जवाना इरासा, क्योंकि दोस्तों लास्ट मैच में चलिए, ज़रूरी नहीं हर मैच में चले, हर मैच में ही अच्छी परफॉर्मेंस देके जाए, ऐसा नहीं होता है। ग्रैंड लीग में अपन को इन प्लेयरों पर रिस्क लेना पड़ेगा, तब जाके अपन जीएल विन कर पाएंगे। तो ये चीज़ आपको थोड़ी छोटी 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 है, लेकिन आपको ध्यान रखना पड़ेगा अगर ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो। तो ये मेरी टीम काफ़ी ज़्यादा डिफरेंशियल है, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंशियल प्लेयरों को ले लेकर टीम बनाई है और ग्रैंड league point of view से एक अच्छी टीम मुझे अभी फिलहाल लग रही है। अब देख रहा होगा क्या रैंक करती है ये। यहाँ पर मेरी कैप्टन रहेंगी डियाना बेग, वाइस कैप्टन रहेंगी मेरी सबनम इसमें। इंटरचेंज कर सकते हो, यहाँ पर ये कर सकते हो, या फिर अगर सेफ जाना चाहो तो कैथराइन ब्रंट और सुने लूस काफ़ी अच्छी पिक है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, सेफ टीम अगर आप देख रहे हो तो। बाकी डिफरेंट अगर ट्राई करना चाहते हो तो ये दोनों अच्छी हैं, इनके रिकॉर्ड हेड टू हेड में काफ़ी ज़बरदस्त रहे हैं दोस्तों। तो ये मेरी फाइनल टीम नहीं है, क्योंकि हो सकता है लाइनअप में काफ़ी सारे आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, तो इसलिए आप अपने अकॉर्डिंगली टीम में चेंजेस कर सकते हो दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना और टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाना, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, चैनल को बेल आइकन जरूर प्रेस करना है ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।